दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं कवर करने वाला हूँ आज मैच नंबर 23 जो कि आईपीएल में खेला जाने वाला है राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच। दोनों टीमों के अभी तक परफॉर्मेंसेज और फॉर्चून्स की बात करेंगे तो एक टीम बहुत ही ऊपर चल रही है और फेवरेट्स दिखाई दे रही है सेमीफाइनल स्पॉट के लिए। जैसा कि मैंने आईपीएल से पहले कहा था, मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स दो ऐसी टीमें मुझे दिखाई दे रही हैं ऑन पेपर जिनके बैट्समैन और बॉलर्स लगातार परफॉर्मेंस करेंगे और दोनों बेसिस कवर दिखाई दे रही हैं। परफॉर्मेंस भी कुछ इस तरह की आ रही है। वहीं राजस्थान रॉयल्स ने पहले दो मैचेस आईपीएल के जीत के, स्ट्रॉन्ग टीम के अगेंस्ट जीत के तहलका सा मचाया था और दिखा दिया था कि हम भी अंडरडॉग्स नहीं हैं, लेकिन उसके बाद फिर वही कहानी दोहराई जा रही है। पाँच मैचेस खेले हैं, लास्ट के तीन मैचेस लगातार हारी है टीम। शारजा के में मैच होने वाला है जहां पे आपको पता है रनों की बरसात देखने को मिलती है और कुछ अलग नहीं होने वाला है इस मैच में भी। बात करें पहले दो मैचेस शारजा में ही खेले हैं जिसमें स्टीव स्मिथ और संजू सैमसन का बल्ला दोनों मैचेस में बोला था। उसके बाद तीन मैचेस शारजा में जो नहीं हुए हैं, अबू धाबी या दुबई में हुए हैं, उसमें परफॉर्मेंस दोनों इनके गन प्लेयर्स की बहुत ही ज़्यादा साधारण सी रही है। इस वजह से राजस्थान रॉयल्स स्ट्रगल कर रही है। सबसे बड़ी राजस्थान रॉयल्स के साथ दिक्कत क्या आ रही है, जो लास्ट के मैचेस तीनों मैचेस हारे हैं, मुंबई इंडियंस के खिलाफ लास्ट मैच हारी है। जॉस बटलर का फॉर्म में आना एक पॉजिटिव, जॉस बटलर का सत्तर रन पिछले मैच में मारे, टीम तब तक हंट में थी, चेज बहुत बड़ी चेज थी जब तक जॉस बटलर खेल रहे थे। और मैं आपको बताना चाहूँगा पिछले टीम में मेरे जॉस बटलर कैप्टन थे और सूर्य कुमार यादव जिन्होंने तिहत्तर रन मारे थे वो मेरे वाइस कैप्टन थे। तो बहुत कमाल की टीम गई थी, तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स भी आए। तो मैं बताना चाहूँगा राजस्थान रॉयल्स की टीम को फुली डिपेंडेंट ये टीम है अपने टॉप थ्री बैट्समैन पे। उसके बाद नीचे आप देखोगे, नज़र डालोगे तो दिल्ली कैपिटल्स की जैसी स्ट्रॉन्ग टीम है, नीचे छठे नंबर तक प्लेयर्स हैं, आपको मार्कस स्टोइनिस भी परफॉर्म करते हुए दिख जाएंगे। राजस्थान रॉयल्स में भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, जिस वजह से अपने टॉप ऑर्डर पे संजू सैमसन, स्टीव स्मिथ और जॉस बटलर पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। मैं आपको बताना चाहूँगा बेन स्टोक्स सबसे बड़ा ऑलराउंडर पूरे विश्व का, मैच ये वाले नहीं खेल पाएंगे। दस तारीख के बाद जो भी इनका नेक्स्ट मैच होगा उसमें अवेलेबल होंगे और टॉम करन की जगह खेलने वाले हैं, जो कि मुझे लगता है और कोई स्पॉट खाली नहीं है। तो फिलहाल के लिए राजस्थान को शारजा में मैच है। एक पॉजिटिव ये है कि दो मैचेस अभी तक शारजा में खेले हैं, दोनों मैचेस जीते हैं। दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो सिर्फ अभी तक कैंपेन में राजस्थान रॉयल्स सातवें नंबर पर चल रही है, दो मैचेस जीत के। दिल्ली कैपिटल्स की बात करें पांच मैच खेले हैं, एक मैच सिर्फ हारी है एसआरएच के साथ, चार मैचेस विन करी हैं और बड़ी बड़ी टीमों को हराया है। टॉप ऑर्डर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इंडियन प्लेयर्स, दिग्गज इंडियन प्लेयर्स भरे भरे पड़े हैं दिल्ली कैपिटल्स की टीम में। ऊपर से सोने पे सुहागा, इनके बॉलर्स भी बहुत ही कमाल के हैं। और बॉलर्स की बात करूँ और कगिसो रबाडा का नाम ना आए तो ऐसा हो नहीं सकता बॉस। बहुत ही सॉलिड परफॉर्मेंस है, दो मैचेस अभी तक खेले हैं शारजा में, और सॉरी एक मैच खेला है शारजा में दिल्ली कैपिटल्स ने अभी तक, और वो मैच जीता है केकेआर के अगेंस्ट। बैटिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है दिल्ली कैपिटल्स की और उतनी स्ट्रॉन्ग बॉलिंग भी नज़र आ रही है। तो राजस्थान रॉयल्स को बच के रहना पड़ेगा और एक बहुत ही out of the blues performance देनी पड़ेगी दिल्ली कैपिटल्स को हराने के लिए। अब चलते हैं अपनी टीम की सिलेक्शन पे।
तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, और बेल आइकन दबा के आपको जिससे नोटिफिकेशंस भी मेरे चैनल की मिलती रहेंगी। शुरू करने से पहले मैं एप्लीकेशंस के बारे में बताने वाला हूँ, जो मैं हमेशा बताता हूँ। fultoss app एप्लीकेशन बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। अगर आप इसमें देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिलने वाले हैं। अभी फ्री लीग आपकी नहीं खुली है राजस्थान और दिल्ली के मैच की, जो कि होने वाला है, बाकी खुलने वाली है बहुत जल्दी, तो देरी किस बात की है। मुझे लगता है कि बोनस लीग जो इसमें आती है वो बहुत ही कमाल की आती है। बोनस लीग बोले तो फ्री की लीग जिसमें आपको अपना पैसा नहीं खर्चना है, हंड्रेड परसेंट बोनस यूजेबल लीग होती है, जो मुझे लगता है किसी प्लेटफॉर्म पे जल्दी से नहीं मिलती है। हालांकि अभी नहीं है, बट बहुत जल्दी आप देखेंगे वो ओपन होने वाली है विंडोज़ की। और बात करें तो हेड टू हेड में जो कंपटीशन रहने वाला है ना बॉस, यहाँ पे बहुत कम रहने वाला है, क्योंकि अभी ट्रैफिक बहुत कम है, यूज़र्स बहुत कम है, इसीलिए जीतने के जो चांसेस आपके होंगे बॉस वो बहुत ही ज़्यादा होने वाले हैं। तो इसीलिए हेड टू हेड में आप जितना आप पे इन्वेस्टमेंट अपने हिसाब से है, अगर ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हो तो ज़्यादा इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि उसमें आपके ऑलमोस्ट पैसे डबल होने वाले हैं। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखिए। बाकी ऑफर्स बहुत कमाल की आने वाली हैं आगे आगे जैसे जैसे चलेंगे। जो तो एप्लीकेशन का लिंक है बॉस वो नीचे से डाउनलोड हो जाएगा, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे यहाँ पे लिंक मिल जाएगा fultoss का, फटाफट डाउनलोड कीजिए। फिलहाल मैं fultoss में अच्छा खासा इन्वेस्ट करता हूँ और मैंने दो बार आपको लाइव प्रूफ भी दिखा चुका है मेरी विनिंग्स का। तीन हज़ार एक बार मैंने विड्रॉ करके दिखाए थे विनिंग्स में, और दो हज़ार एक बार, तो पाँच हज़ार रुपये यहाँ से ऑलरेडी मैं अपने निकाल चुका हूँ बैंक अकाउंट में, जो कि ट्रांसफ़र कर चुका हूँ। बाकी और आगे हो सकता है जैसे जैसे टूर्नामेंट बढ़ेगी, उम्मीद करूँगा आप भी fultoss डाउन करिए, डाउनलोड करिए। कॉम्पिटिशन बहुत कम रहने वाला है, तो इसीलिए फ्री लीग्स का आपको मौका मिलेगा। अब चलते हैं दूसरी एप्लीकेशन के पास, जो कि रहने वाली है, बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। सुना होगा रियल इलेवन के बारे में, अगर नहीं सुना तो मेरे से सुन लो। बहुत ही कमाल के ऑफर्स हैं, आप देखेंगे इसमें लेस एंट्री फ़ी का बहुत ही कमाल का एक फीचर, जो मैं एक फीचर ही कहूँगा, क्योंकि आपको उतना ही पैसा मिलने वाला है और थोड़ा सा कम पैसा लगा के एंट्री फीस बहुत कम है, किसी भी प्लेटफॉर्म से काफ़ी कम आपको देखने को मिल जाएगी। ऊपर से बेनिफिट पेटीएम विड्रॉल का, जो कि कई यूज़र्स कहते हैं यार मुझे पेटीएम विड्रॉल चाहिए, कौन सी एप्लीकेशन में है, तो रियल इलेवन में है। बाकी कमाल के ऑफर्स इसमें आपको कहाँ मिलेंगे, अब मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। ये सकते हैं डिपॉजिट में, डिपॉजिट आप देख सकते हैं जितना भी करेंगे उसमें अलग से आपको बोनस कैश भी मिलने वाला है कमाल का। देखिए कोड यूज़ करिए और डिपॉजिट कराइए, नीचे इतने पैसे ले जाइए, कमाल के ऑफर्स। बाकी गिव अवेज आपको लगातार मिलते रहेंगे। बीस परसेंट बोनस यूज़ करने का मौका ग्रैंड लीग में, बड़ी लीग में, तो बीस परसेंट तीस परसेंट यूज़ करना, बोनस कैश बहुत ही कम आपको लगता है एप्लीकेशंस में मिलेगा। प्राइस मनी तो इसमें रैंक वन वाले को मिलेगी ही मिलेगी, साथ में आकाश चोपड़ा से मिलने का मौका भी मिलेगा। तो लगातार बढ़ रहे हैं रियल इलेवन के यूजर्स, तो मुझे लगता है मेरी वन ऑफ द फेवरेट इस टाइम ऐप्स ये दोनों ही चल रही हैं। जो एप्लीकेशन का आपको लिंक मिल जाएगा बॉस, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे मिल जाएगा दोनों का लिंक। वहीं इसका एक इनवाइट कोड भी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, इनवाइट कोड होगा इनवाइट कोड से ज्ञान के नाम से मेरा इनवाइट कोड आपने CRICKET ज्ञान का ज्ञान सिर्फ डालना है, G Y double A N. Invite code से आपको पचास रुपये बोनस कैश भी मिलेगा और डिपॉजिट पे भी अच्छी अच्छी ऑफर्स मिल सकती हैं। तो लिंक और इनवाइट कोड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं, दोनों एप्लीकेशंस आप डाउनलोड कीजिए। फिलहाल अब मेन मुद्दे पे आते हैं कि कैसी टीम सिलेक्ट होगी, कौन से प्लेयर ले सकते हैं, क्योंकि बॉस ले ग्यारह ही प्लेयर सकते हैं, आप चौदह पंद्रह प्लेयर्स नहीं ले सकते। पसंद हालांकि आपको पंद्रह सोलह आ सकते हैं, लेकिन एक दो प्लेयर्स बड़े बड़े निकालने ही होंगे अपनी टीम में। कौन कौन से होंगे वो देख लेते हैं। पहली पिक मेरी रहने वाली है बॉस जॉस बटलर, क्योंकि जॉस बटलर एक ऐसा प्लेयर है बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है, खासकर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो इसका मुझे लगता है सबसे पसंदीदा फॉर्मेट है। ऊपर से डबल डिस्ट्रक्शन हो जाती है अगर ये ओपनिंग करते हैं, जैसा कि दो हज़ार उन्नीस के सीज़न में आपने देखा था। लगातार इन्होंने राजस्थान रॉयल्स की तरफ से जब भी ओपनिंग स्टार्ट करी कुछ मैचेस के बाद, तो कैसे हल्ला बोला। <clears throat> तो मुझे लगता है जॉस बटलर लास्ट मैच में फॉर्म में भी आए थे, क्योंकि उससे पहले स्टार्ट्स मिल रही थी बाईस रन इक्कीस रन, तो बहुत बड़े प्लेयर हैं। मैं जॉस बटलर को लेने वाला हूँ। हालांकि पिछले मैच में मुझे याद है चालीस परसेंट ऑलमोस्ट सिलेक्शन थी जॉस बटलर की, मैंने कैप्टन भी बनाया था। तो आप देख सकते हैं, आप एक मैच के परफॉर्मेंस के बाद सब यूज़र्स उसके पीछे भागने लगते हैं, लेकिन मैंने पिछले मैच में आपको उसका बेनिफिट दे दिया था। दूसरी सिलेक्शन यहाँ पे रहने वाली है। अब देखेंगे ऋषभ पंत, लगातार कंसिस्टेंसी है इस सीज़न में, छोटा स्कोर कोई नया नहीं बनाया, हालांकि बड़ा स्कोर भी नहीं बनाया, उसके बीच में चल रहे हैं हर मैच में। किसी मैच में अट्ठाईस रन, किसी मैच में चौंतीस रन, किसी मैच में सैंतीस, अड़तीस, इस तरह के स्कोर्स हैं, जो कि Dream11 में अगर आपको लगता है आपको जीतना है तो कंसिस्टेंसी चाहिए किसी प्लेयर की, कि कोई प्लेयर मेरे को एटलीस्ट चालीस पचास साठ पॉइंट्स करके दे दे, बहुत है, कोई फेल ना हो, दस से नीचे ना आउट हो। तो ऋषभ पंत मेरी टीम में रहेगा। दोनों में से बहुत ज़्यादा बड़ा इशू है कि तीन प्लेयर्स हैं यहाँ पे विकेट कीपर्स, किसको लिया जाए। तो मैं ऋषभ पंत को यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ अपनी टीम में, कंसिडरिंग कि वो विकेट कीपर भी हैं और कैचेस भी अच्छे पकड़ के मेरे को दे सकते हैं, क्योंकि कैचेस का क्या है, विकेट कीपर्स के बाद आप देखेंगे हमेशा ज़्यादा चांसेस मिलेंगे कैचेस की और स्टंपिंग्स की, जो कि आपने पिछले मैचेस में भी देखा। एम एस डी हालांकि के के आर के साथ मैच हारी, लेकिन कैच आप गिन लेना उस मैच में एम एस डी ने कितने पकड़े, या क्विंटन डिकॉक मुंबई के साथ जो मैच था आर आर का, तो तीन चार कैचेस भी हो सकते हैं जिसका आपको ही बेनिफिट सारा मिलने वाला है। अब एक मुद्दा रहने वाला है यहाँ पे दोस्तों, संजू सैमसन, वही दिक्कत जो मैंने आपको बताया था आईपीएल सीजन शुरू होने से पहले और दो मैचेस एक मैच चलने के बाद भी, जो कई सीजन से मैं यार देखता आ रहा हूँ संजू सैमसन का, एक मैच में परफॉर्म करेगा, दो मैच में ऐसा लगता है कि संजू सैमसन जैसा टैलेंट है ही नहीं पूरे इंडिया में, और फिर अगले दो तीन मैचेस में ऐसे शॉट्स खेल के आउट होता है कि यार लगता है यार नहीं यार संजू सैमसन करना पड़ेगा कुछ तो। लेकिन अब टैलेंट की कमी नहीं है, अब परफॉर्मेंस तीन मैचेस से नहीं आ रही है, दो मैच जिसमें शारजाह में इसने उन्होंने परफॉर्म करा है, फिर से मैच शारजाह में हो रहा है, तो कुछ भी हो सकता है बॉस। तीन चॉइसेस हैं यहाँ पे, उनमें से आप दो लेने वाले हैं, संजू सैमसन एक चॉइस, शिखर धवन और स्टीव स्मिथ। अब आप देख सकते हैं इन तीनों में से आपको दो प्लेयर्स चूज करने हैं, या ऋषभ पंत भी अगर आप मान लो चारों में से तीन करने हैं, तो कौन से वो होने वाले हैं, एक को आपको निकालना पड़ेगा टीम से। मोस्टली यूज़र्स के हिसाब से शिखर धवन बाहर हैं, 45% यूज़र्स नहीं सिलेक्ट कर रहे हैं, कम यूज़र्स शिखर धवन को सिलेक्ट कर रहे हैं। वहीं संजू सैमसन के परसेंटेज ज़्यादा है। संजू सैमसन मेरी साइड से रिकमेंडेड है, अगर आप चाहते हो मेरी टीम में संजू सैमसन नहीं रहने वाला है, मैं नहीं ले रहा हूँ, मैं शिखर धवन को प्रेफर करूँगा। बाकी आप ले सकते हो, क्योंकि मैं हमेशा अपनी वीडियो में, हर वीडियो में कहता हूँ एक दो प्लेयर्स आप अलग मेरे से कर सकते हो अगर आप मेरे से डिसएग्री करते हो कि यार ये प्लेयर भाई ने ठीक नहीं लिया या इसकी जगह कोई और हो सकता है। तो संजू सैमसन बहुत बड़ा प्लेयर अपनी टीम का मेन प्लेयर चौथे नंबर पे खेलने वाला है, क्योंकि अब यशस्वी जायसवाल और जॉस बटलर ओपनिंग कर रहे हैं तो स्टीव स्मिथ तीसरे पे, संजू सैमसन चौथे पे। बात करें संजू सैमसन रिकमेंडेड मेरी साइड से, संजू सैमसन आप बिल्कुल अपनी टीम में रख सकते हो, लेकिन मैं शिखर धवन के साथ जाने वाला हूँ जो कि कंसिस्टेंसी ज़्यादा है, लेकिन अभी भी एक भी पचास प्लस स्कोर इस सीज़न नहीं है। लेकिन बॉस एक बात तय है कि शिखर धवन के पास एक्सपीरियंस है और शिखर धवन के पास रन्स भी हैं पास्ट में। हालांकि वो बत्तीस, अट्ठाईस, चौंतीस इस तरह के स्कोर्स पे आके रुक रहे हैं, लेकिन एक्सपीरियंस है, कभी ना कभी मुझे लगता है फॉर्म में, फॉर्म में है, स्टार्ट्स मिल रही हैं हर मैच में, तो फॉर्म में है। और इस तरह के प्लेयर्स लेके आपको नुकसान कुछ नहीं होने वाला है, पचास साठ पॉइंट्स ऐसे ही आपको मिलने वाले हैं, क्योंकि पैंतीस रन भी मारे तो पचास, पैंतालीस, पचास पॉइंट्स आ गए। तो शिखर धवन मैं लूँगा। संजू सैमसन हालांकि थोड़ी रिस्की चॉइस रहती है अगर टीम से बाहर करो, अगर चल निकले तो फिर अकेले दम पे मैच भी जिता सकते हैं। बाकी एक आध प्लेयर तो निकालना ही पड़ेगा, आप संजू सैमसन ले सकते हैं, मैंने शिखर धवन लिया। अब चलते हैं श्रेयस अय्यर। कंसिस्टेंसी इस प्लेयर के पास बहुत है, इंडियन टीम में भी रेगुलर है, चौथे नंबर पे वनडे CRICKET में खेलता है और ऑलमोस्ट दस में से आप नौ बार इसके साथ बेट लगा सकते हो कि श्रेयस अय्यर, पैसा लगा सकते हो कि श्रेयस अय्यर चलने ही वाले हैं। अब चलने वाले हैं मतलब बीस रन पच्चीस रन श्रेयस अय्यर स्टार्ट करेंगे ही करेंगे, उसके बाद बड़ी इनिंग्स ना खेल पाएँ वो अलग बात है, क्योंकि अभी तक मुझे लगता है किसी भी मैच में फेल नहीं हुए हैं। लास्ट मैच में उन्होंने मेरे ख्याल से तेरह रन कुछ ऐसे ही बनाए जो मुझे लगता है अभी तक उनका लोएस्ट स्कोर है इस आईपीएल में। तो ऑलमोस्ट श्रेयस अय्यर अट्ठासी रन मार के आ रहे हैं अपने पिछले से पिछले मैच में, जो कि बहुत ही तगड़ी फॉर्म में है। और मुझे लगता है कि केकेआर के अगेंस्ट वो जो अड़तीस रन की, अड़तीस बॉलों पे अट्ठासी रन की पारी थी, और ज़्यादा कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंस बूस्ट करेगी दिल्ली कैपिटल्स के कैप्टन का। तो श्रेयस अय्यर मेरी टीम में रहने वाले हैं। अब स्टीव स्मिथ, संजू सैमसन दो प्लेयर्स बचे हैं, मैं स्टीव स्मिथ के साथ जा रहा हूँ। शारजा में रिकॉर्ड बहुत शानदार है दोनों मैचों में, हालांकि संजू सैमसन का भी अच्छा है, लेकिन मुझे लगता है कि कैप्टनसी, कैप्टनशिप जो है स्टीव स्मिथ लीड करने वाले हैं इस बार, तो एग्जाम्पल एक सेट करना चाहेंगे और अपनी बैट्समैनशिप से सेट करना चाहेंगे, क्योंकि वर्ल्ड CRICKET में जब भी नाम आता है टेस्ट CRICKET का या वनडे CRICKET का, तो यार Dream11 पे जब, जब भी हम टीम बनाते हैं यार कैप्टन किसे बनाएं, यार स्टीव स्मिथ को बना देते हैं। स्टीव स्मिथ बहुत ही तगड़ा बैट्समैन है, लेकिन जब टी ट्वेंटी की बात आती है कुछ इसका केन विलियमसन जैसा केस नज़र आता है, क्या टी ट्वेंटी में लिया जाए या ना लिया जाए, कैप्टन वाइस कैप्टन की बात तो दूर कि टीम में ले या ना लें स्टीव स्मिथ को, मैं लेने वाला हूँ क्योंकि बेहतरीन प्लेयर है, चाहे वनडे CRICKET हो, टेस्ट CRICKET का तो है ही अव्वल नंबर का, टी ट्वेंटी CRICKET में भी तीसरे नंबर पर टीम को जोड़ के रख सकता है, इनिंग्स को एक जगह से बिल्ड कर सकता है, दूसरी जगह से अटैक हो। मैं स्टीव स्मिथ को ले रहा हूँ अपनी टीम में। अब यहाँ पे अजिंक्य रहाणे नहीं खेल रहे, शिमरन हेटमायर मिसफिट है दिल्ली कैपिटल्स की टीम में, पाँचवें छठे नंबर पे खेलते हैं। Prithvi Shaw young talent, breakthrough season मैंने पहले ही कहा था आईपीएल से कि शुभमन गिल और पृथ्वी शॉ टैलेंट बहुत भरा पड़ा है, तो ब्रेक थ्रू सीजन हो सकता है। उन्होंने प्रूफ करके दिखाया, छियासठ रन, चौंसठ रन, लास्ट मैच में बयालीस रन। और सिर्फ रन मत देखिए आप, साथ में स्ट्राइक रेट देखिए, 170 180 की स्ट्राइक रेट, जो कि चौके छक्के ज़्यादा मारने में बिलीव करते हैं। पृथ्वी शॉ को बहुत ज़्यादा जल्दी रहती है कई बार, जो उनके कई बार डाउनफॉल का कारण बनता है। बहुत तेज़ी से खेलने की कोशिश करते हैं, अभी तक वर्क कर रहा है और अच्छा वर्क कर रहा है, तो चौके छक्के आपको पता है हमेशा एक्स्ट्रा पॉइंट्स उसके मिलेंगे। तो पृथ्वी शॉ मेरी टीम में रहने वाले हैं यहाँ पे, टैलेंट कमाल के। बाकी नीचे रॉबिन उथप्पा ड्रॉप किए गए लास्ट मैच से, इनमें से कोई नहीं बैट्समैन खेल रहा है। रियान पराग को मैं प्रेफर नहीं करूंगा। यशस्वी जायसवाल मुझे नहीं लगता मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, कुछ कह नहीं सकते। दो मैचेस में फेल हुए हैं, बहुत यंग ज़बरदस्त टैलेंट है Yashasvi Jaiswal. Under 19 world cup में बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस थी। बाकी अब यशस्वी जायसवाल ले सकते हो अगर क्रेडिट्स की दिक्कत है, क्योंकि ओपन करने वाले हैं, देखो आईपीएल है बॉस, होने को कुछ भी हो सकता है, टैलेंट है इनके पास। तो मैं फ़िलहाल कोई बॉलर लेना पसंद करूँगा। और चलते हैं आगे, बेन स्टोक्स इस मैच में अवेलेबल नहीं है। अब आते हैं ऑलराउंडर की तरफ। ऑप्शंस मार्कस स्टोनिस, हालांकि फर्स्ट ऑप्शन मेरा रहने वाले थे, लेकिन दो मैचेस में अभी तक परफॉर्म करा है मार्कस स्टोनिस ने। बात कर लेते हैं तो आरसीबी के अगेंस्ट परफॉर्म करा है जो लास्ट मैच दिल्ली कैपिटल्स जीत के आ रही है, और एक पहला मैच जो कि किंग्स इलेवन पंजाब के साथ खेला था। दोनों मैचों में ऐसी तगड़ी तगड़ी पारियां खेली हैं, 20 बॉलें, 25 बॉलें, 50 रन। उसके अलावा कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं है। क्रेडिट्स का मेरे पास बहुत बड़ा इशू है, तो मुझे लगता है क्रेडिट्स के इशू की वजह से, हालांकि मेरी साइड से रिकमेंडेड है, आप एक कोई बड़ा बैट्समैन या बड़ा बॉलर छोड़ के उसे उसकी जगह पॉइंट फाइव क्रेडिट्स की कुर्बानी दे के मार्कस स्टोनिस को टीम में ले सकते हैं बॉस, बहुत बड़ा प्लेयर है। लेकिन मैं लेने वाला हूँ यहाँ पे अक्षर पटेल और राहुल तेवतिया में से चॉइस है। रिकॉर्ड देखें इस सीज़न राहुल तेवतिया का ज़्यादा अच्छा है, लेकिन वो एक इनिंग को आप छोड़ दो अगर जो उन्होंने खेली थी किंग्स इलेवन पंजाब के साथ, ब्रेथ टेकिंग इनिंग्स थी वो, 5 छक्के शेल्डन कॉटरेल को। उसके अलावा एवरेज परफॉर्मेंस है अभी तक। बॉलिंग में कुछ पक्का नहीं है कि 4 ओवर्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, क्योंकि एक पार्ट टाइम ऑप्शन है, वहीं अक्षर पटेल एक रेगुलर ऑप्शन है और 4 ओवर्स अपने फेंकने ही फेंकने वाला है। तो इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, 4 ओवर्स कौन कराने वाला है, अक्षर पटेल कराने वाला है। अनटिल एंड अनलेस उनको बहुत ज़्यादा पिटाई हो जाए अक्षर पटेल की कि 2 ओवर्स में यार 25-30 रन पड़ जाएं। अक्षर पटेल ज़्यादा अच्छा ऑप्शन, बैट्समैन मैं नहीं कहूँगा, लेकिन बॉलर और ऑल ओवर पैकेज देखो तो मुझे लगता है अक्षर पटेल ऑप्शन है। बाकी आप राहुल तेवतिया के साथ जा सकते हैं, रिकमेंडेड है, क्योंकि राहुल तेवतिया वैसे भी ज़्यादा अच्छी फॉर्म में उनसे फ़िलहाल है और नाम ज़्यादा अभी तक बना हुआ है राहुल तेवतिया का।
तो तीनों में से क्रेडिट्स का इशू नहीं है, टीम का बैलेंस ठीक है, फिर मार्कस स्टोइनिस के साथ जा सकते हैं। क्रेडिट्स का इशू है तो दोनों ही रिकमेंडेड है। मैं अक्षर पटेल के साथ जा रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं अक्षर पटेल के साथ जा रहा हूँ, आपको भी जाना है। आप राहुल तेवतिया भी ले सकते हो, मैंने अक्षर पटेल फिलहाल लिया है। नीचे देखेंगे तो महिपाल लोमरोर मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, एक इनिंग सैंतालीस रन की, उसके अलावा मुझे नहीं लगता हर बार पाँचवें छठे नंबर पर खेलते हुए नया कोई बैट्समैन हर मैच में परफॉर्म कर पाएगा। बैटिंग ऑर्डर का बहुत चक्कर रहता है, पाँचवें छठे नंबर पे बैटिंग करनी बिल्कुल आसान नहीं रहती। चलते हैं आगे, KG Rabada match winner on any day, purple cap holder, और मुझे लगता है सीजन के आखिरी तक उन्हीं के पास रहने वाली है। हर मैच में विकेट ले रहे हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी आप इन्हें सोच सकते हैं, head to headers small leagues में भी, ग्रैंड लीग में भी। अब इससे ज़्यादा कुछ कहने को बचा नहीं है। पच्चीस विकेटें लास्ट सीजन ली, second highest wicket taker Imran Tahir के पीछे, लेकिन बड़ी बात यह है उसमें से उन्नीस विकेटें जो उन्होंने ली हैं ना वो एंड के ओवर्स में ली हैं, सिर्फ छः विकेटें स्टार्टिंग के ओवर्स में। अब दिल्ली कैपिटल्स की स्ट्रेटेजी क्या रहती है, एक ओवर पहले कगीसो रबाडा से करा लिया, उसके बाद लास्ट के तीन ओवर्स चाहे रन बचाने हैं चाहे विकेटें लेनी है, यार केजी रबाडा है हमारे पास, क्या दिक्कत है। तो केजी रबाडा यहाँ पे मेरी चॉइस रहने वाली है, ऑटोमेटिक चॉइस, कुछ ज़्यादा सोचने समझने वाली बात है नहीं। रविचंद्रन अश्विन बीच में पहला मैच खेले, एक ओवर कराया, इंजरी हो गई, उसके बाद सेम रविचंद्रन अश्विन अभी तक नहीं दिखाई दिए हैं, तो रविचंद्रन अश्विन को नहीं प्रेफर करूंगा। मैं प्रेफर करने वाला हूँ जोफ्रा आर्चर को, मुझे लगता है जो सब ही करने वाले हैं। कारण पेस इनके पास है जो लीथल है, बहुत ज़्यादा विकेट टेकिंग एबिलिटी इनके पास है। और एक और चीज़ इनकी इस आईपीएल सीज़न में सामने आई है, इनकी बैटिंग, जो कि बैटिंग में जब भी मौका मिला यार बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस दी है। तो जोफ्रा आर्चर को कैसे छोड़ा जा सकता है इस टीम में? जोफ्रा आर्चर मुझे लगता है एक्स फैक्टर साबित हो सकते हैं Dream11 की टीम में आपके। अब दो ऑप्शंस बचे हैं, दो प्लेयर्स बचे हैं, सोलह पॉइंट पाँच क्रेडिट्स हैं। एनरिक नॉर्जे एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा उम्मीद परफॉर्मेंस करी है उन्होंने अभी तक, और हाइट पेस इनके पास जो इनको फ़ायदा देती है। और जब पहले मैच में मुझे याद है इन्होंने परफॉर्म नहीं करा, सब भूल गए थे कौन है यार एनरिक नॉर्जे। चार परसेंट यूजर्स ने सिर्फ सिलेक्ट करा हुआ था। सेकंड मैच जैसे ही खेला दो विकेटें ली और सबको गलत साबित कर दिया। मैंने एनरिक नॉर्जे को तब भी अपनी टीम में रखा हुआ था। अगर नहीं यकीन आता तो आप पिछली वीडियोस देख सकते हैं, वरना टेलीग्राम चैनल पे भी देख सकते हैं। तो टैलेंट अब पता लग चुका है सबको, अब धीरे धीरे देख सकते हैं सिलेक्शन में बढ़ोतरी हो रही है। बात करें अब लास्ट प्लेयर बचा है यहाँ पे, ऑप्शंस आप देख सकते हैं। अगर, अगर आपको यहाँ पे एनरिक नॉर्जे 8.5 क्रेडिट्स, नॉर्जे के साथ नहीं जाना है, ऑप्शंस बहुत हैं, श्रेयस गोपाल है, टॉम करन है, लेकिन मुझे लगता है ज़्यादा अच्छी चॉइस यही रहेगी। बाकी आप देख सकते हैं। Last but not the least Ankit Rajpoot एक ऑप्शन है जो एक मैच में खेलते हैं, एक में बाहर जाते हैं, एक मैच में खेलते हैं फिर दो में बाहर। एक ऑप्शन है लास्ट मैच में खेले कार्तिक त्यागी, जिन्होंने काफ़ी इंप्रेस करा। कुछ का कहना था कि इनका बॉलिंग एक्शन ब्रेट ली से काफ़ी रिजेंबल करता है, तो पेस है, स्विंग है, तो मुझे लगता है यंगस्टर है, इंप्रेस करना चाहेगा। ज़्यादा ऑप्शन भी मेरे पास नहीं है। एट क्रेडिट्स में अब आपके पास क्या गुंजाइश रह जाती है। यशस्वी जायसवाल के साथ आप जा सकते हो <clears throat> अगर जाना चाहो, एक ऑप्शन यशस्वी जायसवाल है। और एक ऑप्शन कार्तिक त्यागी और अंकित राजपूत, तीन ऑप्शंस हैं। <clears throat> यशस्वी जायसवाल मेरी साइड से रिकमेंडेड है, बिग येस अगर यशस्वी, यशस्वी जायसवाल खेलते हैं इन दैट केस। बाकी मैं कार्तिक त्यागी के साथ जा रहा हूँ। यशस्वी जायसवाल के खेलने का मेरे को पक्का नहीं है, अगर खेलते हैं तो मैं टेलीग्राम चैनल पे अपने चेंज करके कार्तिक त्यागी की जगह हो सकता है यशस्वी जायसवाल को मौका दे दूँ, वो डिपेंड करेगा, वो आपको टेलीग्राम चैनल पे ही फाइनल जो टीम है उसके लिए वेट करना पड़ेगा, क्योंकि यशस्वी जायसवाल टैलेंट तो बहुत है यार भाई में, लेकिन परफॉर्म ज़रूर करेंगे, अभी नहीं तो कभी तो करेंगे। कंटिन्यू करते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, Pant, Buttler, Prithvi Shaw, Shreyas Iyer, Steve Smith, Shikhar Dhawan, बहुत सारे ऑप्शन हैं यार, केजी रबाडा, जोफ्रा आर्चर। मैं बता देता हूँ जो मेरी चॉइसेस रहने वाली हैं यहाँ पे। पहली टीम जो रहेगी, जॉस बटलर मेरा कैप्टन रहने वाला है, पिछले मैच में सत्तर रन और 2019 में भी ये ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा, एक फिफ्टी मारी इन्होंने लगातार तीन चार मैचेस में फिफ्टी बना दी, फिर फॉर्म में आ गए एक बार जहां ट्रेंड सेट कर दिया तो जॉस बटलर ने ही हल्ला बोल दिया, तो मुझे लगता है जॉस बटलर मेरे कैप्टन रहने वाले हैं। और इस मैच में मैं यार उम्मीद कर रहा हूँ जो स्टार्ट्स मिल रही हैं शिखर धवन को, यार बड़े स्कोर में अब तो आना चाहिए, अब तो पचास से ऊपर बनाओ, तो शिखर धवन मेरे वाइस कैप्टन रहेंगे इस पहली टीम में जिसमें जॉस बटलर कैप्टन है। चलते हैं दूसरी टीम, टीम सारी मैं सेम देता हूँ, बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन की थोड़ी चॉइसेस हो जाती हैं जिससे आपके पास सिलेक्शन की दिक्कत ना रहे। श्रेयस अय्यर मेरे कैप्टन, जो कि आप भरोसा हमेशा कर सकते हो, श्रेयस अय्यर जब भी आएंगे टिकाऊ पारी भी खेलेंगे, कुछ शॉट्स भी खेलेंगे और रन्स भी करके देंगे, तो श्रेयस अय्यर मेरे कैप्टन। स्टीव स्मिथ शारजा में शानदार रिकॉर्ड, दो फिफ्टीज़, फिर से शारजा में मैच है, छोटी बाउंड्रीज है, पिच सपाट है, तो फिर स्टीव स्मिथ को कैसे ना लिया जाए कैप्टन वाइस कैप्टन, तो स्टीव स्मिथ मेरा वाइस कैप्टन। तीसरी चॉइस जो कि आप ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो इस टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन को, और हेड टू हेड की तो ये टीम मैं दे ही रहा हूँ, हेड टू हेड और स्मॉल लीग की, ग्रैंड लीग की ग्यारह टीम मैं बाद में देने वाला हूँ। ऋषभ पंत मेरे कैप्टन रहने वाले हैं इस टीम में, जो कि चौथे नंबर पे खेलने आ रहे हैं टीम की तरफ से। वही बात करें केजी रबाडा वाइस कैप्टन, जो कि अद्भुत चॉइस है। केजी रबाडा के साथ आप ऑलमोस्ट हर मैच में उम्मीद कर सकते हो, अगर कोई ऑफ डे चला गया, बाई चांस चला गया, वरना दो विकेटें तो हैं ही हैं ही, तीन या चार भी हो सकती हैं। तो केजी रबाडा मेरा वाइस कैप्टन। अब यार टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना मत भूलिएगा, टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना मस्ट मस्ट है आपके लिए। CRICKET ज्ञान के नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है, क्योंकि टेलीग्राम चैनल में ही दोस्तों फाइनल टेलीग्राम पे ही टीम आने वाली है, फाइनल अपडेटेड टीम। तो CRICKET ज्ञान के नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है, जिस नाम से मेरा यूट्यूब चैनल है। टेलीग्राम पे जाके आपको सर्च कॉलम में जाके CRICKET ज्ञान सिंपली टाइप करना है, आपको चैनल मेरा मिल जाएगा, वहाँ पे ज्वाइन कीजिए। क्योंकि मैच से पहले जो कुछ लास्ट मिनट चेंजेस होते हैं, कोई प्लेयर नहीं खेल रहा, कोई बाहर हो गया, किसी को लास्ट मिनट इंजरी हो गई, कोई नया प्लेयर आया, सब चेंज करके हो सकता है मैं एक दो प्लेयर एडजस्ट करके नई टीम दूँ, हो सकता है यशस्वी जायसवाल मेरी टीम में आ जाएं, तो उसके लिए वेट करिए और टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना मत भूलिएगा। सर्च करके देख सकते हैं, वरना आसान तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। जो आपको लिंक मिलेगा ना यार टेलीग्राम चैनल का, वो यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर आप वीडियो के नीचे देखेंगे तो वहाँ पे मिल जाएगा। वहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है, क्लिक करके आप क्या करेंगे, वो क्लिक करके सीधा मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको ले जाएगा। तो वो आसान तरीका। बाकी मैं एक बार फिर भी आपके लिए यहाँ पे देख सकते हैं, टेलीग्राम पे आप आ गए, सर्च कॉलम ये दिख रहा है, सर्च ऑप्शन में क्लिक करना है, सिंपली CRICKET लिखना है और उसके बाद जी वाई स्पेस डाल के जी वाई डबल ए। अब देख सकते हैं आप सिंपली आपको क्या करना है, 12,707 सब्सक्राइबर्स ये दिख रहे हैं। इसके अलावा किसी चैनल को ज्वाइन मत कीजिए, सब फेक है, कब सब कॉपी पेस्ट करके मेरी टीम्स डालते हैं और लोगो भी मेरा यहाँ तक कि सेम डालते हैं। तो 12,707 सब्सक्राइबर्स क्लिक करा, देख सकते हैं कितना आपको हरा भरा चैनल मिलेगा, कितनी न्यूज़ मिलेगी, देख सकते हैं किसने टॉस जीता मैच से पहले <coughs> और हेड टू हेड की टीम्स देखिए। बाकी की मैं बात कर लूँ तो चेंजेस कौन-कौन से टीम में हुए हैं, सब आने वाला है Playing_11। और जो मेरी टीम में प्लेयर्स नहीं होते, जो दिग्गज प्लेयर साबित हो सकते हैं, एक या दो प्लेयर को मैं एक्स्ट्रा रिकमेंड करता हूं कि आप इनको प्रेफर कर सकते हैं। वो किसकी जगह करना है वो आपके ऊपर है। तो ये सब न्यूज़ यार ग्रैंड लीग की देख सकते हैं, 11 की 11 टीमें आपको मिल जाएंगी, सबका सब यहीं डाटा मिलने वाला है। तो इसके साथ जुड़ा बहुत ज़रूरी है जुड़ना, तो अभी जुड़िए और फटाफट कीजिए, ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल को। बाकी हेड टू हेड और स्मॉल लीग की मैंने टीम दे दी है, ग्रैंड लीग की टीम अभी आने वाली है कुछ टाइम बाद, 11 टीमें। तो वीडियो कैसी लगी यार, वीडियो अगर अच्छी लगी तो तहे दिल से लाइक कीजिएगा और दोस्तों में सब्सक्राइब, दोस्तों में शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल को सॉरी सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को अभी तक कर लो यार सब्सक्राइब, अब तो काफ़ी टाइम हो गया, तो सब्सक्राइब करो। Thank you very much.